हेलो अब्रिवन क्या से आप लोग उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे देखिए जासे ग्रीन हाइट्रोजन की बाते आती है ग्रीन हाइट्रोजन के स्टॉक्स पे आपको फोकस करने का मन करता होगा बड़ आपको पता नहीं चलता है कि कौन से स्टॉक पर बनना चाहिए आपको नजर आ रहा होगा इस स्क्रीन पर की ग्रीन हाइट्रोजन के अभी जो इंडिया पर लिस्टेड है वह आल्मोस्ट इतने सारे कंपनी इस सेक्टर पर काम कर रही है अब क्या काम कर रही है कौन सी कंपनी हो सकता बहुत अच्छा प्रॉपिट आप ग्रीन हाइट्रोजन है किया ग्रीन हाइट्रोजन कि प्रोसेसिंग कैसे होती है वह हम् लोगं सिखेंगे इस वीडियो को वाइद lives चर्चाएं की हैं कि ग्रीन हाइट्रोजन एक ऐसा फ्यूल है जो अल्मोस्ट एक दम जीरो कार्बोन इमीशन है और इसको बनाने के लिए आज भी हाइट्रोजन बन रहे हैं बट हमारा जो यह बिना इलेक्टिसिटी के यह हाइट्रोजन प्रोड्यूस नहीं हो सकता इसमें बहुत ज्यादा कॉस्टिंग नहीं लगती है वाटर पे इलेक्ट्रोलाइजर के थूरू करेंट को पास किया जाता जिससे पानी दो भागों में टूड जाती है हमारा पानी का जो केमिकल फार्मूला हो H2O है यहाँ पे हाइट्रोजन भी है और ऑक्सिजन भी है इसे अलग-अलग करने के लिए हमें इलेक्ट्रोलाइजर का प्रोसेस करना पड़ता है जिससे हाइट्रोजन अलग हो जाती है जिससे फ्यूल के तोर पे हम लोग यूज करते हैं इसे कंटेंट किया जाता और अक्सिजन को जो है ना अक्सिजन को अलग तरीके से स्टोड कर लिया जाता है तो इससे क्या हो सकता तो तीन चीजे हो सकती है पहला तो एबियेशन सेक्टर पे से यूज किया जा सकता है दूसरा जो केमिकल मैनिफेक्ट्रिंग पे से यूज किया जाता है और तीसरा जो है है यह कंपनी जी हां और यह मैं बार-बार कहा रहा हूं इससे पहले हमने इंफो टेक के करके यह नीचे अभी ट्रेड कर रहा तो यह देख लीजिए यहां पर इंफ्रास्टेक्चर हीट्रो कार्बोन्स पावर्स प्रोसेस डिफेंस टिकनोलोजी कल भी मैंने इस पर वीडियो बनाया था बहुत कम लोगों ने इस वीडियो के देखा इसके पहले ही वाला वीडियो है बुलेट ट्रेंस के प्रोजेक्ट पर भी काम कर रही है तो यह बहुत ही जवर्जेस्ट मतलब अजीब टाइप की कमपनी जिसमें आप एक से प्ले करके आप आराम से पैसा कमा सकते हैं दूसरा यह डिविडेंड देने वाला एक डेट फिरी कमपनी है तो इसे देख सकत है तो जो यह स्टॉक ट्रेंड को फॉलो कर रहा था उस ट्रेंड से नीचे ट्रेड कर रहा तो फोड़ा सा करेक्षन अगर आजाए और अगर यह स्टॉक आपको 25 या 2800 2600 के पास में मिले तो मुझे लगता है कि स्टॉक पे एक बार बिट तो बनता है यह बिट जो है न य यह आपको बहुत अच्छा प्रॉपिट दे सकता यह इलेक्ट्रोलाइजर बनाने वाली कमपनी है जिए इलेक्ट्रोलाइजर के लिए मैनिफेक्ट्रिंग अल्रेडी स्टार्ट हो चुकिया दूसरी कमपनी भेल है भारत है वी इलेक्ट्रिक्स लिमेटेड उसने भी उस स्टॉक को कंटीनिवस लिए आपके साथ में अपडेट कर रहा हूं अगर आपने अभी तक इस स्टॉक पर कोई पूजिशन नहीं बनाया तो आप अपनी आनलेसिस कीजिए अपनी फाइनसियल एडवाजर से कंसल्ट कीजिए और स्टॉक पर बनिये मुझे लगता है कि स्टॉक में ऐसी नहीं है कि गिरावट नहीं आएगी मार्केट 10 से 15 परसेंट इवेन इससे ज्यादा का भी करेक्शन दिखा सकता है वन वे करेक्शन दिखा सकता है तो इस चीजों को समझिएगा अगर आपको लगे तो इस स्टॉक पर पैसे लगाईएगा अधरवाइस की कीजिएगा मुझे लगता है इसे स्टॉक का जो पी है न अभी सस्ता पर मिल रहा है माल बहुत ज़्यादा सस्ता तो नहीं है बट आल्मोस्ट आप मान सकते हैं कि यह अभी बहुत ही मतलब वैल्यूवल पर आगे और भी इसमें पोटेंसियल 9000-10000 जाने की पोटेंसियल र आटिकल्स मार्केट के रिगार्डिंग आउटलूक कहां पर क्या हो रहा अभी देखें अभी एक लेटेस्ट न्यूज बता रहा हूं जेनरिक मेडिसीन पर बहुत सारी चीजे मतलब चल रही है अभी कोई क्लियरंस नहीं पता चला इंडिया की कुछ ऐसी कंपनी जो जेनर के साथ में शेर करूंगा भी और उम्मीद करता हूं आप भी हमारे साथ जुड़ने के लिए जरूद साहित होंगे तो जुड़िया हमारा गोल्ड में वसी यूटिब चैनल का एक्सेस कीजिए टेलिगरम चैनल मिलेगा जहां पर यह सारी चीज़ अपडेट करता हूं उम् के लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलता हूं नेक्स वीडियो पर तब तक के लिए बहुत बत देने बाद तैंक यू